Sholay एक GREAT film है या कि एक ग्रेट entertainer? मेरे हिसाब से Sholay ग्रेट entertainer है और वो GREAT film होते होते रह जाती है। तो ऐसा क्या था जिसने Sholay को ग्रेट होने से रोक दिया? Sholay की कहानी एक बदले की कहानी है, Thakur की कहानी जिसके पूरे परिवार को Gabbar Singh मार देता है और अब Thakur को बदला लेना है। Thakur अपने हाथों से, Thakur के हाथ नहीं थे पर आप एक्सप्रेशन समझ गए होंगे। Thakur Jai Veeru को हायर करता है Gabbar को पकड़ने के लिए और यहीं से film की कहानी कमज़ोर हो जाती है, पर film में entertainment बरकरार रहता है। Film के ज़्यादा हिस्से में Jai, Veeru और Basanti ही दिखाई पड़ते हैं और Thakur गायब हो जाता है जो कहानी का मेन किरदार है। अगर Thakur Jai और Veeru को ना ढूंढ पाता तो वो कोई दूसरा तरीका ढूंढता Gabbar को पकड़ने का, क्योंकि उसे बदला लेना था। ना Jai Veeru सही तो कुछ और सही। Film का सबसे स्ट्रांग और emotional scene आप कहेंगे कि जब Jai मरता है, पर film का सबसे स्ट्रांग और emotional scene है जब Thakur Gabbar को अपने पैरों से कुचल रहा है और उसके पास मौका है Gabbar को मारने का, पर वो Gabbar को पुलिस के हवाले कर देता है, क्योंकि Thakur एक पुलिस ऑफिसर था जिसे अपने देश के कानून पर, संविधान पर पूरा भरोसा था। Thakur अपनी पर्सनल फीलिंग vendetta को इंडियन लॉ सिस्टम के आगे गिव अप कर देता है।
कानून को Gabbar चाहिए इंस्पेक्टर, जिंदा या मुर्दा।
क्या आज आपके अपने जज्बात फर्ज और उसूलों से ज्यादा कीमती हो गए?
कितना मुश्किल रहा होगा Thakur के लिए कि जिस Gabbar ने उसके पूरे परिवार को मार दिया, Thakur उसे मार के अपना बदला ले सकता था।
क्या आज आपकी नजरों में कानून और इंसाफ का वो दर्जा नहीं रहा?
Thakur की जिंदगी का मकसद है बदला, पर Thakur वो बदला ले ही नहीं पाता है, उसके सिद्धांत आड़े आ जाते हैं। ये ग्रेटनेस film की कहानी में साफ-साफ दिखती है, पर film के स्क्रीन प्ले में कहानी की ये महानता धुंधला जाती है। Sholay एक ग्रेट entertainer के साथ-साथ एक GREAT film होते होते रह जाती है। Sholay film Jai Veeru की दोस्ती की कहानी ज़्यादा लगती है जो Gabbar को पकड़ने आए हैं, जिसमें एक दोस्त की जान चली जाती है। Thakur बहुत ही ओपन माइंडेड किरदार है जो अपनी विडो बहू की शादी करवाना चाहता है। आज से 50 साल पहले की बात चल रही है यहाँ। एक perfect human being, perfect citizen का एग्जाम्पल है Thakur.